एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं। इन्फोसिस स्टॉक के बारे में हमने आपको कहा था कि इस स्टॉक में जो 1550 का लेवल है, उस लेवल को सपोर्ट करना चाहिए, उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए। अगर 1550 के नीचे का क्लोजिंग आता है, यानी कि दो दिन अगर 1550 के नीचे का क्लोजिंग देता है तो श्योरली ये स्टॉक 1400 तक के प्राइस को आराम से टच कर सकता है। लेकिन आज के ट्रेनिंग सेशन में जहां ओवरऑल आईटी सेक्टर में हमने हेडली से लिंक देखा और टीसीएस, इन्फोसिस, टेक, विप्रो सभी स्टॉक एलटीआई को फिरोज माइंडट्री सभी स्टॉक में हमने जहां अच्छी खासी गिरावट देखा, वहीं अगर आप इन्फोसिस को देखेंगे तो मैं एक दशमलव पाँच प्रतिशत के आसपास के गिरावट में है और 1550 के जो लेवल था उसको ब्रेक नहीं किया। पंद्रह सौ चौवन के लोग बनाने के बाद अगेन स्टॉक पंद्रह सौ साठ पैंसठ पर ट्रेड कर रहा है और आज देखेंगे तो जो बाहर है मोर थान डबल के आसपास के सेल के अकॉर्डिंगली है तो एक रिकमेंडेशन रहेगा कि ओवरऑल आईटी इंडेक्स ये जो सपोर्ट लेवल है यहाँ से सोली बाउंस बैक लेते हुए दिखेगी। अगर आप इन्वेस्टमेंट पर्पज से स्टॉक में बाइक करना चाहते हैं तो आप 1450 तक के लेवल्स के लिए रुक सकते हैं। अगर चाहे तो यहाँ से एवरेज आउट भी कर सकते हैं, लेकिन जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं जो ऑप्शन के थ्रू ट्रैक करना चाहते हैं या फिर स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो श्योरली एक बाइक रिकमेंडेशन रहेंगी। यहाँ 1555 से एक पाँच छः शून्य छः दो छः पाँच के प्राइस पर बाइंग करें और 1530 के स्टॉप लॉस को लगा करके पहला टारगेट एक पाँच नौ शून्य एक छः शून्य शून्य और दूसरा टारगेट एक छः पाँच शून्य एक पाँच नौ शून्य एक छः शून्य शून्य तक का टारगेट विद इन पाँच टू सात डेज और मैक्सिमम पंद्रह डेज के ड्यूरेशन का जो टारगेट होगा वो सोलह सौ पचास का टारगेट होगा। और आगे ने स्टॉक अगर पंद्रह सौ पचास के नीचे का क्लोजिंग देती है तो अगेन आप अपने व्यू को चेंज करके शॉर्ट टर्म टेंडर सॉर्ट कर सकते हैं।